नमस्कार, जय श्री कृष्णा। मैं राकेश SHIVANI ASTRO channel में आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूँ। और जैसा कि आप लोगों को मालूम है कि मैंने ज्योतिष ज्ञान के नाम से एक सीरीज स्टार्ट की है, जिसमें मैं बिल्कुल स्टार्टिंग से astrology पढ़ा रहा हूँ, ताकि जिनको astrology के बारे में जरा सा भी ज्ञान नहीं है वो भी सीख सकें astrology, और एडवांस तक पूरा लेके जाऊंगा। तो अगर आप क्लास पूरी शुरू से लेकर और अंत तक करते हैं तो ऐसा नहीं होना चाहिए कि आप अच्छे ज्योतिष ना बन सकें, एक आप अच्छे ज्योतिष बनेंगे, ये मेरे, ये मेरा मानना है। और इसके अलावा मैं पिछले वीडियो के अंदर मैंने आपको भावों के वर्गीकरण के बारे में बताया था कि कुंडली में बारह भाव होते हैं, राशियां कैसे कैसे होती हैं, लगन क्या होता है, चंद्र राशि क्या होती है, वो मैंने आपको बताया था। आज थोड़ा सा मैं आपको प्रत्येक भाव के कारक के बारे में बताऊंगा कि प्रत्येक भाव का कारक क्या होता है, कौन कौन से कारक होते हैं जिनका आपको ध्यान रखना है। वो भी बहुत इंपॉर्टेंट चीज है जिसके बिना काम नहीं चलता प्रेडिक्शन के अंदर। प्रेडिक्शन में तीन चीजों का डालना बहुत जरूरी है: भाव, भावेश, भाव का स्वामी कौन है, भाव कैसा है, और भाव का कारक कौन है। तो भाव का कारक बहुत इंपॉर्टेंट है। भाव के कारक दो तरह के कारक होते हैं, एक स्थिर कारक, एक चर कारक। कारक मतलब जिनका एक तरीके से ये समझिए कि भाई ये एक तरीके से स्वामी टाइप के हो जाते हैं कि भाई पहले भाव के लिए कारक सूर्य है, तो पहले भाव में राशि जो भी हो, हो सकता है कि पहले भाव में राशि तीन नंबर हो या चार नंबर हो, तो आप कहोगे चंद्र चार राशि नंबर राशि का स्वामी तो चंद्रमा है, तो राशि स्वामी तो चंद्रमा हो जाएगा, भाव का स्वामी, लेकिन भाव का जो कारक है वो आपका यही कहलाएगा। आप इसको इस तरह से समझ लीजिए कि जैसे एक बिल्डर है, बिल्डर ने कुछ अपार्टमेंट्स बनाए, तो डिफरेंट डिफरेंट अपार्टमेंट्स हैं, यानी डिफरेंट डिफरेंट भाव हैं। उन अपार्टमेंट्स में एक अपार्टमेंट आपका है तो आप उसके स्वामी हो गए, यानी जो राशि वहां पर है उसका जो ग्रह स्वामी है वो स्वामी हो गया। लेकिन बिल्डर चूंकि एक था तो वो कारक वो है जो बिल्डर है। तो यही है, पहले भाव के लिए जो रेस्पॉन्सिबल है वो सूर्य है, तो पहले भाव का कारक सूर्य है, ये आपको ध्यान रखना है। पहले भाव का कारक सूर्य है, उससे कंफ्यूज मत होइएगा कि पहले भाव में कौन सी राशि है और उसका स्वामी कौन है। वो तो भाव का स्वामी होगा ही होगा, हम भाव के कारक की बात कर रहे हैं, भाव के स्वामी की बात नहीं कर रहे हैं। तो पहले भाव का कारक सूर्य होता है, दूसरे भाव का कारक गुरु होता है, क्योंकि गुरु धन देता है, ज्ञान देता है, और दूसरा भाव धन का भाव है, इसलिए दूसरे भाव का कारक गुरु होता है। तीसरा भाव, तीसरा भाव हमारा बल का भाव है, पराक्रम का भाव है, छोटे भाई बहन का भाव है, तो उसका कारक होता है मंगल, क्योंकि मंगल बल प्रदान करता है, मंगल पराक्रम प्रदान करता है, मंगल सेनापति है, ग्रहों के राजा, ग्रहों के मंत्रिमंडल का सेनापति है मंगल, इसलिए मंगल चूंकि बल प्रदान करता है तो मंगल को तीसरे भाव का कारक माना जाता है। जो तीसरा भाव है वो भागादौड़ी का भाव है, संघर्ष का भाव है, और आपके खेलकूद का भाव है, छोटे भाई बहनों का भाव है, पराक्रम का भाव है, तो उसके लिए जो कारक है वो मंगल माना जाएगा। यानी जब भी आप कभी तीसरे भाव की स्टडी करेंगे तो तीसरा भाव देखेंगे कि तीसरे भाव पे कैसा प्रभाव है, तीसरा भाव अशुभ ग्रहों से ग्रस्त तो नहीं है या अशुभ ग्रह तो नहीं बैठे, तीसरे भाव का स्वामी कहाँ पोस्टेड है, और चौथी बात, तीसरी बात यह कि तीसरे भाव का कारक जो है उसकी क्या पोजीशन है कुंडली के अंदर। ये तीनों चीज देखने के बाद ही आप डिसाइड कर पाएंगे कि कुंडली में तीसरे भाव की प्रेडिक्शन हम लोगों को क्या देनी है। और ये भी मैं आपको बता दूं कि भाव से ज्यादा मजबूत भावेश और भावेश से ज्यादा मजबूत कारक होता है। खैर भावेश, कारक, ये सब चीज तो अभी धीरे धीरे आप समझेंगे, अभी तो बहुत एडवांस में हम लोग जाएंगे तब आप चीज समझेंगे जब हम कुंडली देखेंगे। अभी इतना समझिए कि पहले भाव का कारक सूर्य है, ये फिक्स है, ये हमेशा सूर्य ही रहेगा पहले भाव का कारक, स्वामी कोई भी हो सकता है। दूसरे भाव का कारक गुरु है, तीसरे भाव का कारक मंगल है, चौथा भाव माता का भाव होता है, इसलिए इसका कारक चंद्रमा माना जाता है। पांचवां भाव संतान का भाव होता है, ज्ञान का भाव होता है, विवेक बुद्धि का भाव होता है, इसलिए इसका कारक भी गुरु ही माना जाता है। छठा भाव, छठा भाव होता है रोग, ऋण, शत्रु इत्यादि का, चोट वोट का भाव होता है। तो रोग, ऋण, रोग वगैरह देखते हैं, जो भी देखते हैं, ये सब चीजें शनि से देखते हैं, और ऋण वगैरह जो देखते हैं वो मंगल से देखते हैं। तो इसलिए छठे भाव के दो स्थिर कारक हैं, शनि और मंगल। जब हमें चोट वोट की बात करनी हो, चोट वेट की बात करनी हो तो मंगल देखें, और जब हमें रोग की बात करनी हो तो शनि देखें। सातवें भाव का कारक, सातवां भाव जया का भाव होता है, स्पाउस का भाव होता है, स्त्री कुंडली में पति का भाव और पति कुंडली में पत्नी का भाव होता है, तो इसका कारक शुक्र है। ये तो हम सब जानते ही हैं कि शुक्र कारक होता है। आठवां भाव मृत्यु भाव कहलाता है, मृत्यु कारक कष्ट का भाव कहलाता है, कलह का भाव कहलाता है। तो इन सब का कारक जो है वो शनि है, क्योंकि शनि जो है वो दुख का कारक बोलते हैं, तो शनि इन, इस भाव का कारक है। जो आठवें भाव से जो चीजें मिलती हैं उनका कारक शनि है। तो हमेशा जब भी हम आठवें भाव की स्टडी करेंगे कि आठवां भाव इनका कैसा है, तो भाव देखेंगे, भावेश देखेंगे और आठवें भाव का कारक देखेंगे। नवा भाव, नवा भाव आता है भाग्य का, धर्म का, पिता का, उसको किससे देखें? गुरु का, उसे किससे देखें? देखिए नवा भाव आपका धर्म का भाव है, भाग्य का भाव है, तो इस सब का कारक जो होता है वो गुरु होता है, और गुरु का भाव है, तो ये सब चीजों का कारक गुरु होता है। तो नवे भाव का कारक जो है गुरु है, क्योंकि ये धर्म का भाव है, ये भाग्य का भाव है, और गुरु भाग्य देता है और धर्म के रास्ते पे आपको लेके चलता है, तीर्थ यात्राएं कराता है, गुरु का सम्मान करना सिखाता है। तो इसलिए इस भाव का कारक, नवे भाव का कारक गुरु है। दसवां भाव हमारा कर्म भाव होता है। कर्म भाव, कर्म आपस अपने आप में एक बहुत बड़ा, जिसे कहना चाहिए टॉपिक है, जिसके ऊपर डिस्कशन काफी हो सकता है। हम लोग नॉर्मली कुंडली के दसवें भाव को सोचते हैं कि ये प्रोफेशन का भाव है, मतलब यहाँ से नौकरी लगने के बारे में देखना हो तो यहाँ से देखते हैं, जबकि ये जो दसवां भाव है ये प्रोफेशन का भाव तो है ही, ये तो एक उसका पार्ट है। उसके अलावा जितने भी कर्म आप करते हैं, जो भी कर्म आपके इस्तेमाल होते हैं अपनी लाइफ को जीने में, वो सारे दसवें भाव से देखे जाते हैं।
तो इसलिए इसका कारक है बुध। और जहां नौकरी से संबंध होता है कि जब नौकरी के बारे में बात करनी हो कि नौकरी लगेगी या नहीं लगेगी, नौकरी अच्छी मिलेगी या बुरी मिलेगी, तो उसके लिए शनि को भी देखा जा सकता है। तो दसवें भाव के कारक दो होते हैं, बुध और शनि। तो जब नौकरी के बारे में देखना हो तो भाव को देखिए, दसवां भाव देखिए, दसवें भाव का स्वामी देखिए कहाँ है, और दसवें भाव का कारक शनि देखिए वो कहाँ है। अगर तीनों अच्छी जगह पोस्टेड हैं, तीनों अच्छी जगह विद्यमान हैं, तो ऐसी कोई ताकत नहीं कि आपको दसवें भाव का अच्छा रिजल्ट ना मिले और आपको नौकरी मिलेगी, बड़े आराम से मिलेगी। ग्यारहवां भाव, ग्यारहवां भाव किस चीज का होता है? ग्यारहवां भाव होता है लाभ का भाव, आय का भाव, आपकी डिजायर्स का फुलफिल होने का भाव। ये सब चीजें ग्यारहवें भाव से देखी जाती हैं। तो ग्यारहवां भाव से लाभ देखते हैं, मतलब धन ही आ गया बेसिकली एक तरीके से, आय देखते हैं, तो उसके लिए भी गुरु ही रिस्पॉन्सिबल होता है, क्योंकि गुरु जो है संतान देता है, गुरु धन देता है, गुरु ज्ञान देता है, तो गुरु ही रिस्पॉन्सिबल है। तो इसलिए ग्यारहवें भाव का कारक भी गुरु ही होता है। बारहवां भाव हमारा वो कौन सा भाव है? बारहवां भाव भी हमारा व्यय का भाव है, एक्सपेंडिचर का भाव है, हॉस्पिटल एक्सपेंडिचर का भाव है, नींद ना आने का भाव है, दुख का भाव है। तो बारहवां भाव भी हमारा दुख भाव कहा जाता है। तो इसका भी कारक जो हो गया वो शनि हो गया। तो आप देख सकते हैं कि इस किसी भी कुंडली में गुरु दूसरे भाव का, पांचवें भाव का, नवें भाव का और ग्यारहवें भाव का, दो, पांच, नौ और ग्यारह, इन चार भाव का कारक होता है गुरु। अब आप आइडिया लगा लीजिए कि गुरु किसी कुंडली में पीड़ित है तो कहां कहां नुकसान करेगा। इन चार भावों में भी नुकसान होगा और जो जहां बैठा है वहां का भी नुकसान करेगा। इसलिए बहुत जरूरी है ग्रह आपके सही बैठे हों और ग्रह आप ग्रहों को आपने सही तरीके से सहेज के भी रखा हो। सहेज करके का मतलब यह है कि जिस ग्रह की पूजा चाहिए या जिस ग्रह के लिए आप शांति चाहिए उस ग्रह का मंत्र वगैरह आप करते हो, वो चीज आप पूरी तरह से निभाते हो, तो ग्रह आपके आपको ठीक रिजल्ट देते हैं। अब इसके अलावा ये तो जो मैंने कारक आपको बताया ये तो स्थिर कारक हैं। स्थिर कारक मतलब जो हमेशा कांस्टेंट रहेंगे, जो कभी भी चेंज नहीं होंगे। कुंडली कोई भी हो, पहले भाव का कारक सूर्य ही रहेगा, पांचवें भाव का कारक गुरु ही रहेगा। कोई भी कुंडली हो, किसी भी राशि कुंडली हो, किसी भी लगन की कुंडली हो, तो उसमें कोई चेंज आपका नहीं होता। लेकिन उसके अलावा चर कारक भी होते हैं। अब चर कारक क्या होते हैं? चर कारक वो होते हैं जो रिक्वायरमेंट के हिसाब से चेंज होते हैं। अब जैसे मैं आपको एक एग्जाम्पल दूं कि चंद्रमा है, चंद्रमा चौथे भाव का कारक है। चौथा भाव किस चीज का भाव होता है? चौथा भाव वाहन का भाव होता है, मकान का भाव होता है, सुख का भाव होता है, माँ का भाव होता है। तो जहां तक माँ और सुख का संबंध है तो चौथा भाव चंद्रमा देखते ही देखते हैं। इसके अलावा अगर आपने मान लिया वाहन खरीदना है, या कोई बहुत अच्छा मकान खरीदना है आपने, अपार्टमेंट खरीदना है, तो आप शुक्र को भी देखेंगे, क्योंकि शुक्र लग्जरी का कारक होता है, भौतिक विलासिता का कारक होता है, और ये सब चीजें लग्जरी की हैं, वाहन वगैरह जो होते हैं सब चीजें लग्जरी की चीजें हैं, तो आपको वो भी चीज ध्यान रखना है। इसलिए जब चौथे भाव से आप ये देखेंगे कि मैं मकान कब खरीदूं, या मैं गाड़ी कब खरीदूं, या मेरी गाड़ी होगी या नहीं होगी, या मेरा मकान होगा नहीं होगा, तो आपको चौथा भाव तो देखना ही है कि चौथे भाव पे कैसा प्रभाव है, चौथे भाव का स्वामी जो है वो कहाँ है, चौथे भाव का कारक चंद्रमा कहाँ है, और चौथे भाव का चर कारक, अगर मकान देख रहे हैं या आप वाहन देख रहे हैं तो आप शुक्र को भी देखिए कि वो कैसी तरह से पोस्टेड है। अगर वो चारों चीजें अच्छी तरह से पोस्टेड हैं तो वो बहुत बढ़िया, उससे आपकी कुंडली में चौथे भाव के रिजल्ट आपको मिलेंगे, आपको मकान भी मिलेगा, आपको वाहन भी मिलेगा, लग्जरी वाहन मिलेगा और सुख भी मिलेगा उसके अंदर आप। तो ये थे चर कारक, स्थिर कारक, और कुछ ये चर कारक हैं जो मैं आपको बता देता हूँ। बाकी धीरे धीरे चर कारक जो हैं कुंडली में प्रैक्टिस करते रहेंगे हम, तो उसमें आपके सामने आते रहेंगे। लेकिन चर कारक हैं कि पिता के लिए हम सूर्य को देखते हैं, कभी भी पिता की बात करनी हो तो सूर्य को जरूर कुंडली में देख लें कि सूर्य पीड़ित तो नहीं है या सूर्य बहुत खराब पोजीशन में तो नहीं है। माता का कारक चंद्र है, वो तो पीछे हमने देख ही लिया कुंडली में। मामा का कारक बुध है, मामा के बारे में बात करनी हो तो बुध को भी नजर डाल लेनी चाहिए। भाई का कारक मंगल है, छोटे भाई का कारक। वाहन, कोई भी वाहन हम खरीद रहे हैं तो उसका कारक शुक्र है। तो ऐसे करके डिफरेंट डिफरेंट चर कारक होते हैं जो डिफरेंट चीजों के हैं, और जब भी हम इनकी स्टडी करते हैं तो हम भाव देखते हैं, भावेश देखते हैं, स्थिर कारक देखते हैं उस भाव का, और साथ में चर कारक भी देखते हैं। तो आशा करता हूं आपको सब चीज समझ में आई होगी। समझ में आई होगी तो काइंडली लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, मोटिवेशन बढ़ता है। और इसके अलावा हमारी एडवांस astrology क्लास भी हम लोग स्टार्ट कर रहे हैं, बैच स्टार्ट कर रहे हैं, तो जो लोग ज्वाइन, ज्वाइन करना चाहते हैं वो अपने को एनरोल करा सकते हैं दिए गए नंबर पर बात करके। इसके अलावा कुंडली प्रैक्टिस की क्लास भी हम लोग कराते हैं, कुंडलियाँ प्रैक्टिस कराते हैं उसके अंदर, तो जो ज्वाइन करना चाहते हैं वो भी अपने आप को एनरोल कर सकते हैं। धन्यवाद, जय श्री कृष्णा, नमस्कार।